अजे ब्रमात्मज आज मैं सिनेमा घरों की असमंजस पर बात करूंगा दर असल फिल्मों और दर्शगों के बीच एक कश्मकस चल रही है और उसी कश्मकस की वज़े से सारे सिनेमा घर पूरे देश के सिनेमा घर असमंजस में है याद दिला दूँ कि अगर अभी तक आपने सिनेमा हॉल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें और इसकी घंटी भी बजा दें साथ ही बायम ये कॉफी लिंक पर जाएं और मेरे लिए कॉफी खरीदें पिछले दिनों तिगमांशू धूलिया ने मेरा एक वीडियो देख करके मुझे पाँच कॉफी पिलाई है मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ और उनके सफलता की कामना करता हूँ सिनेमा घरों की असमंजस अनलोक की प्रक्रिया चालू है संक्रमन दर लगातार घट रही है कोरोना ग्रस्त मरीजों की संख्या भी घट रही है ज्यादा लोग स्वस्थ हो रहा है वैक्सिनेशन बहुत तेजी से हो रहा है और इस दर्मियान सिनेमा घर, मौल और बाकी केंद्र खोले जा रहे है जो हमारी जरूरते है कई राजियों में सिनेमा घर खोल भी दिये गए है मतलब सिनेमा घर खोलने के आदेश दिये जा चुके है लेकिन हो क्या रहा है कि चुके दर्शक अभी तक पूरी तरह से तयार नहीं है और यह आश्वासन सिनेमा घरों को नहीं मिल पा रहा है कि वे कैसे दर्शकों को आकरशित करें क्यों? क्योंकि एक तो नई फिल्में नहीं है जो सिनेमा घर में दिखाई जा सकें प्रदर्शित की जा सकें सबसे पहली फिल्म जो रिलीज हो रही है हिंदी में वह है बेल बॉटम और वह 19 अगस्ट को रिलीज हो रही है तो 19 अगस्ट के पहले तो कुछ भी ठीक होने की बात मुझे नहीं दिख रही है हाँ इस बीच में कुछ हॉलिवूड की फिल्म में जरूर रिलीज होने वाली है और वो मेट्रोज में होंगी बड़े शहरों में होंगी जहां के लोग देख पाएंगे सिंगल स्क्रीन में तो वैसे भी अंग्रेजी और हॉलिवूड की फिल्म में नहीं लगती है मेट्रो के दर्शक थोड़े सचेत और सावधान हैं वे डरे भी हैं कि कहीं अगर संकर्मन हुआ और तीसरी लहर के आशंका अभी तक खत्म नहीं हुई है ऐसे में कहना मुश्किल है कि आने वाले समय में क्या इस्थिती होगी कि क्या दर्शक चिनेमा घरों में लौट आएंगे क्या फिल्में रिलीज हो जाएंगे लगातार हो पाएंगी अभी तक तो ऐसी कोई सुबुगा हट नहीं दिख रही है निर्माता भी हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं वे भी सही वक्त का इंतजार कर रहे हैं ताकि अपनी फिल्मों की गोष्णा कर सकें हमें याद है कि इसी साल फरवरी में जब लग रहा था कि सबको सामान्य हो रहा है तब धड़ाधर धड़ाधर दर्जनों फिल्मों की गोष्णा हो गई थी तारीकों की कि रिलीज होंगी और तैयारियां चलने थी सिनेमा घरों में तैयारियां चलने थी मानक संचालन प्रक्रिया आ गई थी लेकिन हुआ क्या मार्च बीटते बीटते बलके मद्य मार्च में ही कुरोना की दूसरी लहर इत्वी तेज आई आंधी की तरह आई कि सब कुछ ठप होगी या उससे जादा होगी उसका एक डर है इसके अलावा सिनेमा घरों में यह नियम लगाया जा रहा है कि जो वैक्सिनेटेड होंगे वही फिल्में देख पाएंगे या कम से कम एक टीका ले रखा हो उन्हीं को अनमती मिलेगी सिनेमा घरों में जाने की हम जानते हैं उ जा रहा है और लगातार मारा जा रहा है रियायत के नाम पर सरकार ने अभी तक क्या रियायते दी हैं उनको उनके शुल्क माफ किये की नहीं किये उनके बिजली बिल माफ किये की नहीं किये ये सब अभी तक पता नहीं चला है सब कुछ कार्पेट के नीचे हैं लेकिन यह यक कहीं किया जा सकता है कि सिंगSirate skin का आमने ख़वर सुनी आ कि single screen भेर सारे single screen बंद होने के कगारि हैं और कुछ बंद कर दिये गया है सिंगर सक्राइब को माले हो लग रहा है कि अब धन्दा अब फिल्मों के प्रदर्शन का धन्दा बहुत फायदे मन नहीं रहा तो ये सच मुझ बहुत बुरी इस्थिती चल रही है अभी तक और बेहतरी की कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं तो वही असमंज़ सिनेमा घर के मालिकों को काम कर रही है आदेश के बावजूद सिनेमा घर खोल के वे बैठे हुए हैं लेकिन बॉक्स ओफिस पर सटर गिरा हुआ है सिनेमा घरों के साफ सफाई चल रही है वहां के करमचारियों का ठीका करवाया जा रहा है उन्हें सब कुछ बताया जा रहा है सुरक्षा के इंतजाम किये जा रहे हैं साफ सफाई के इंतजाम किये जा रहे हैं सैनिटाइजेशन के इंतजाम किये जा रहे हैं और यह गारेंटी करने की कोशिस की जा रही है कि दरसक आएगा अगर तो वह सुरक्षित रहेगा जरूरी यह है कि सोशल मीडिया के जरिये पत्य पत्रिकाओं की जरिये टीवी की जरिये सिनेवा घर के मालिक प्रचार्च करें इसमें फिल्म इंडिस्ट्री भी उनका सहयोग दे कि कैसे सिनेवा घरों में जाना एक सुरक्षित फैसला हो सकता है तो देखें यह असमंजस कितनी जल्दी खत्म होता है और दर्शक सिनेवा घरों में फिर से लोटते हैं बॉक्स ऑफिस की चमक लोटती है और फिर से स्टार गुन गुनाते हैं और मुस्कुराते हैं शुक्रिया महरवानी धन्यवाद